हेलो दोस्तो नमस्कार वेलकम लाइफ में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तो आज हम बात करेंगे 31.18 सी टाटा गाड़ी के बारे में और इसके जो गैर बक्स है उसके बारे में बात करेंगे जब आपकी कलच जो है कलच का पूरा सिस्टम जब खराब हो जाता है तो उसमें आपको क्या क्या नहीं चीजे डालनी पड़ती है क्या उनके नाम होता है सब कुछ आज इस वीडियों आपको स्टेप बाई स्टेप बताऊंगा बिल्कुल क्लिर्टी के साथ तो हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारे वीवर्स हो तो आपके लिए बहुत थैंक्स तो वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपको पसंद आए तो आज किस वीडियों बहुत इंपोर्टन चीज जो है आपके लिए बताने वाला हूँ तो सब से पहली चीज है टाटा इकतिस अठारा का जो गैर बक्सा होता है वो होता है सैतिस नंबर का और इसमें आपको जो है चार चीजे जो है चार पार्ट बहुत इंपोर्टन होता है अगर आपकी जब क्लिच फ्लेट खराब होती है तो इसमें क्या-क्या चैंजिस होता है तो सबसे पहली जो क्लिच फ्लेट होती है वो इस तरीके की होती है टाटा 31,18 में आप देख सकते हैं इस तरह की होती है और इसको जब आप ये शुरुवात में जब खराब होती है तो तो ये आपको जो है दस या पंदरा दिन पहले ही वर्निंग देदेगी क्योंकि आपकी क्लिच इस प्रकार खराब उठेगी नहीं गाड़ी नहीं एक जो फुल आपका पिक अप होता है वो गाड़ी में नहीं हो पाता है उसके बाद आपकी गाड़ी जो है दबने लग जाती है किलिच प्लेट और प्रेशर प्लेट और फालइवर कड़ा और एक होता है हमारा बैरिंग यह चार चीजे होती है इसमें सबसे नंबर پर लाति है कलिच प्लेट फेर उसके बाद लेटर प्रेशर प्लेट यह भी आपको जो है इसी के साथ लगानी पड़ती है जब भी आप मिस्ट्री के पास जाओगे और फिर थार नमबर पर होती है फलाइवर कड़ा और एक बेरिंग ये चार चीजे बहुत महत्पुन होती है आपकी गाड़ी में ये पूरा सैट डाला जाता है जब आपकी गाड़ी का जो है क्लस प्लेट हो जाता है अगर मिस्ट्री अच्छा हो तो इसे लिप्ट के दवारा उतार जाता है और चड़ाया जाता है और इसकी जो भी पार्ट है अगर मीडियम साइज में खराब है तो वह डाल दी जाते हैं अगर ज़्यादा खराब हो जाते हैं तो उनको दूबारा से रिपेर नह है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाद में नोटिकेशन बैल होता है गंटी उसको जरूर दबा दें जिससे हमारे आने वाली वीडियो के न्यू नोटिकेशन आपको मिलते रहें तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पर स्माप करते हैं नेस्ट वीडिय कि मिलते हुड़ां।